Good morning everyone. बच्चे आज एक न्यू चैप्टर लॉ में शुरू कर रहे हैं, चैप्टर 5। बहुत सिंपल सा चैप्टर है बेटा, देखना है। Chapter 5, acceptance of deposits by companies. तो बेटा सबसे पहले समझेंगे ये वर्ड Deposits का क्या मतलब है। बेटा जो Deposits है ना, उसका मीनिंग डेफिनेशन आपको दे रखी है सेक्शन 2 क्लॉज 31 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013। क्या कहता है ये सेक्शन, आओ मेरे साथ देखो बेटा, बहुत ध्यान से समझना है मेरी बात। Definition of deposit, section 2 clause 31 क्या कहता है देखना है। What is a deposit? Deposit includes any, बेटा very important word, any, any receipt of money by company. अगर मैं यहां तक समझू ना बेटा, तो उन्होंने कहा है Deposits का क्या मतलब है, एनी, एनी मतलब किसी भी तरह की, किसी भी तरह की मनी की रिसिप्ट अगर कंपनी को हो रही है। सिंपल वर्ड्स में बोला जाए तो अगर कंपनी को कोई पैसा मिला है ना, उसे क्या माना जाएगा, डिपॉजिट। किसी भी तरह का कोई भी रिसिप्ट अगर कंपनी को हुई है तो उसे क्या माना जाएगा, डिपॉजिट। आगे पढ़ते हैं, वो रिसिप्ट कैसी होनी चाहिए, by way of a deposit और लोन और इन एनी अदर फॉर्म। यानी बेटा सिंपल वर्ड्स में पता है क्या उन्होंने पहली बात कही, अगर कंपनी को कोई रिसिप्ट हो रही है by way of a deposit, मतलब अगर कंपनी को किसी भी तरह का कोई भी डिपॉजिट मिल रहा है ना, तो उसे क्या माना जाएगा, उसे सेक्शन 2 क्लॉज 31 के हिसाब से Deposits माना जाएगा। अच्छा, अगर कंपनी को किसी भी तरह का कोई भी लोन रिसीव हो रहा है, लोन रिसीव हो रहा है, तो उसे भी Deposits माना जाएगा। और बेटा ये बोल के ना उन्होंने सारी बात ही खत्म कर दी, और इन एनी अदर फॉर्म, मतलब किसी भी तरह की कोई भी रिसिप्ट अगर कंपनी को हो रही है तो that receipt will be considered as deposit.
बेटा मेरी बात सुनो, अगर मैं शॉर्ट में बोलूं ना तो उन्होंने कहा what is a deposit? Any receipt of money by company, any receipt of money by company, मतलब किसी भी तरह का कोई भी रिसिप्ट अगर कंपनी को हो रही है तो उस रिसिप्ट को क्या माना जाएगा? डिपॉजिट माना जाएगा। बेटा अभी ध्यान से सुनना बेटा मेरी बात। बेटा अब अगर हम बात करें प्राइवेट कंपनी की और अगर हम बात करें पब्लिक कंपनी की बेटा, तो एक बात याद रखना, उन्होंने कहा है private company can accept deposit from members only. यानी बेटा एक बात याद रखना, प्राइवेट कंपनी पब्लिक से डिपॉजिट्स एक्सेप्ट नहीं कर सकती है। प्राइवेट कंपनी सिर्फ और सिर्फ मेंबर्स से ही, शेयर होल्डर्स से ही डिपॉजिट्स एक्सेप्ट कर सकती है। What about public company? Public company can accept deposits from members and also from public if it fulfills certain parameters. बेटा मैं आपको ना एक डायग्राम बनाता हूं, वैसे आगे पढ़ना है हमें, लेकिन मेरे, मेरे साथ लिखना बेटा। बेटा कंपनी हमारी दो हैं, कंपनी हमारी दो हैं, एक है प्राइवेट, ठीक है, और एक है पब्लिक। तो उन्होंने जहाँ तक कि बेटा प्राइवेट कंपनी की बात कही है, उन्होंने कहा है private company can accept deposit from members only. तो प्राइवेट कंपनी तो डिपॉजिट सिर्फ और सिर्फ किससे ले सकती है बेटा? मेंबर्स से ही ले सकती है, पब्लिक से नहीं ले सकती है। अब सुनना बेटा, पब्लिक कंपनी भी ना दो तरह की हैं इस चैप्टर के हिसाब से बेटा, इस चैप्टर के हिसाब से। पता है कौन सी बेटा? एक है एलिजिबल, ये आगे पढ़ेंगे बेटा, सेक्शन 76 पढ़ेंगे, ये आगे सेक्शन 76 पढ़ेंगे ना, उसमें दे रखा है आपको। एक है एलिजिबल पब्लिक कंपनी और एक है इनएलिजिबल पब्लिक कंपनी। तो पब्लिक कंपनीज भी दो हैं, एलिजिबल और इनएलिजिबल। सर ये एलिजिबल कौन सी होती है बेटा? एलिजिबल वो होती है जिसकी नेट वर्थ, जिस कंपनी की नेटवर्थ 100 करोड़ या उससे ज्यादा है, जिस कंपनी की नेटवर्थ 100 करोड़ या उससे ज्यादा है, या फिर, या फिर जिस कंपनी का टर्नओवर बेटा 500 करोड़ या उससे ज्यादा है, वो कौन है? Eligible public company. तो या तो नेटवर्थ 100 करोड़ या उससे ज्यादा हो या फिर टर्नओवर 500 करोड़ या उससे ज्यादा हो, वो कौन सी कंपनी है? एलिजिबल। तो ऑब्वियस सी बात है फिर बेटा इनएलिजिबल कौन सी हो गई? अदर्स, अदर देन एलिजिबल बेटा। जो एलिजिबल नहीं है वो इनएलिजिबल है बेटा। मतलब जिसकी नेटवर्थ 100 करोड़ से कम है प्लस जिसका टर्नओवर 500 करोड़ से कम है वो इनएलिजिबल है। बात समझ आई बेटा? बेटा वर्ड का मतलब समझो, एलिजिबल का क्या मतलब हुआ बेटा? एलिजिबल का मतलब हुआ कि this company is eligible, is eligible to accept deposits from members as well as from public. तभी तो इसे एलिजिबल कह रहे हैं। एलिजिबल मतलब this company is eligible to accept deposits from public. अच्छा, इनएलिजिबल क्यों कह रहे हैं बेटा इस कंपनी को? क्योंकि ये पब्लिक से एक्सेप्ट नहीं कर सकती, ये सिर्फ किससे एक्सेप्ट कर सकती है? मेंबर्स से। यानी बेटा मुझे एक बात समझ आई इस चार्ट को देख के कि सारी पब्लिक कंपनीज भी पब्लिक से Deposits एक्सेप्ट नहीं कर सकती हैं बेटा, सिर्फ एलिजिबल जो है ना पब्लिक कंपनीज वही पब्लिक से Deposits एक्सेप्ट कर सकती हैं। अगर कोई पब्लिक कंपनी इनएलिजिबल है, मतलब जिसकी नेटवर्थ 100 करोड़ से कम है एंड जिसका टर्नओवर 500 करोड़ से कम है, वो बेटा पब्लिक से Deposits एक्सेप्ट नहीं कर सकती है। पॉइंट समझ आए? ठीक है, कॉपी कर लो इसे, फिर मैं आगे चला कराता हूं आपको।
क्लियर हुआ सबको? कर लिया कॉपी? चलो बेटा ध्यान से सुनना है। अब उन्होंने कहा है what is not a deposit, what is not a deposit मतलब किस किस को, किस किस को डिपॉजिट माना नहीं जाएगा, और क्योंकि वो चीज डिपॉजिट नहीं है तो बेटा एक बात याद रख लेना, ये सेक्शन, ये चैप्टर इनफैक्ट उस पे अप्लाई नहीं करेगा। मैं दोबारा बोल रहा हूं, कौन कौन सी चीज को डिपॉजिट माना नहीं जाएगा, ये स्पेसिफाइड है बेटा रूल 2(1 सब क्लॉज सी में बेटा, रूल 2 सब रूल 1 क्लॉज सी में स्पेसिफाइड है बेटा, ठीक है। तो यहां पर देखो, Deposit does not include such categories of amount as may be prescribed in consultation with RBI. मैं आपको थोड़ा सा ना एक कंसेप्ट समझाता हूं, वो समझ के देखना बेटा, समझ के देखना है जरा बेटा। सेक्शन 2 क्लॉज 31 ने बेटा Deposits को डिफाइन करा था और इसने कहा था Deposits क्या होते हैं, any receipt of money by company, मतलब कंपनी को अगर कोई पैसा रिसीव हुआ है ना तो हम उसे क्या मान लेंगे बेटे, डिपॉजिट मान लेंगे, ठीक है। और इस चैप्टर के प्रोविजंस, चैप्टर 5 के प्रोविजंस उसके ऊपर क्या कर जाएंगे, अप्लाई कर जाएंगे। चलो समझ आ गया। अब मैं आपको ना कुछ एग्जांपल्स देता हूं, ये देखना बेटा, ये देखो, ये बेटा कंपनी है, ये कंपनी है और ये गवर्नमेंट है। ध्यान से सुनना बेटा, बेटा गवर्नमेंट ने ना कंपनी को दी ग्रांट या गवर्नमेंट ने कंपनी को दी सब्सिडी या गवर्नमेंट ने कंपनी को दी डोनेशन, जो भी नाम दे लो बेटा, ग्रांट दी, सब्सिडी दी, डोनेशन दी, तो कंपनी को पैसा क्या हो रहा है बेटा? कंपनी को पैसा क्या हो रहा है? रिसिप्ट। और सेक्शन 2 क्लॉज 31 ने कहा था एनी रिसिप्ट ऑफ मनी, किसी भी तरह की रिसिप्ट को, किसी भी तरह की रिसिप्ट को बेटा डिपॉजिट मान लिया जाएगा। तो बताओ ये जो ग्रांट कंपनी को मिली है, ये जो सब्सिडी कंपनी को मिली है, ये जो डोनेशन कंपनी को मिली है, इसे क्या मान लिया जाएगा बेटा? डिपॉजिट मान लिया जाएगा। और बेटा प्राइवेट कंपनी Deposits सिर्फ किससे ले सकती है बेटा? मेंबर्स से। पब्लिक कंपनी जो इनएलिजिबल है बेटा, एलिजिबल तो सबसे ले सकती है बेटा, एलिजिबल की दिक्कत नहीं है, समझना। इनएलिजिबल पब्लिक कंपनी भी सिर्फ किससे ले सकती है बेटा? डिपॉजिट मेंबर्स से। अब बताओ, सुनो सुनो, अब बताओ, सपोज, सपोज ये कंपनी पता है कौन सी है बेटा? ये प्राइवेट कंपनी है, या ये इनएलिजिबल पब्लिक कंपनी। मैं एलिजिबल की बात नहीं कर रहा हूं क्योंकि वो तो सबसे ले सकती है बेटा, मैं प्राइवेट या इनएलिजिबल की बात कर रहा हूं। अब सुनना, गवर्नमेंट ने कंपनी को ग्रांट दी, सब्सिडी दी, डोनेशन दी, तो सेक्शन 2 क्लॉज 31 ने कहा अच्छा आपको पैसा रिसीव हुआ है, हम तो इसे क्या मान लेंगे, हम तो इसे डिपॉजिट मान लेंगे। और प्राइवेट कंपनी मेंबर्स के अलावा डिपॉजिट नहीं ले सकती, मतलब गवर्नमेंट से आप बेटा समझो, गवर्नमेंट से आप ग्रांट नहीं ले सकते। प्राइवेट कंपनी बेटा, प्राइवेट कंपनी मेंबर्स के अलावा Deposits नहीं ले सकती है। तो बेटा प्राइवेट कंपनी क्या गवर्नमेंट से ग्रांट ले सकती है? नहीं ले सकती बेटा। अच्छा सुनो ध्यान से, अभी काम खत्म नहीं हुआ है। इनएलिजिबल पब्लिक कंपनी सिर्फ किससे Deposits ले सकती है? मेंबर्स से ले सकती है। तो क्या ineligible company, ineligible public company government से ग्रांट लेगी? क्योंकि अगर गवर्नमेंट से ग्रांट ली तो उसे क्या मान लिया जाएगा? डिपॉजिट। और बेटा इनएलिजिबल पब्लिक कंपनी मेंबर्स के अलावा किसी से डिपॉजिट नहीं ले सकती। तो क्रक्स तो इस बात का पता क्या आ गया, प्राइवेट कंपनी जो अभी तक समझ आया मुझे, प्राइवेट कंपनी गवर्नमेंट से ग्रांट नहीं ले सकती क्योंकि अगर ग्रांट ली तो उसे क्या मान लिया जाएगा? डिपॉजिट। और प्राइवेट कंपनी मेंबर्स के अलावा किसी से डिपॉजिट ले नहीं सकती। अच्छा, इनएलिजिबल पब्लिक कंपनी गवर्नमेंट से ग्रांट नहीं ले सकती क्योंकि अगर ग्रांट ली तो उसे मान लिया जाएगा डिपॉजिट, और इनएलिजिबल पब्लिक कंपनी अपने मेंबर्स के अलावा किसी से डिपॉजिट नहीं ले सकती। इसका मतलब प्राइवेट कंपनी और ineligible public company grants, subsidies, donations government से नहीं ले सकती है। अगर ली तो मान लिया जाएगा डिपॉजिट, और प्राइवेट कंपनी और इनएलिजिबल पब्लिक कंपनी मेंबर्स के अलावा किसी से Deposits नहीं ले सकती बेटा, कॉन्ट्रावेंशन हो जाएगा।
समझ आया? चलो अब सुनो बेटा, बात समझना मेरी जो मैं कहूँगा। एक और एग्जांपल, बैंक या for that matter financial institution. मैं आपको कंसेप्ट थोड़ा समझा रहा हूँ जरा बेटा। अब क्या हुआ, ये कंपनी बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन ले रही है, लोन ले रही है बेटा, ठीक है। अब सुनो सुनो ध्यान से बेटा, लॉजिक देखना, लॉजिक। अब सुनो, कंपनी ने बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन लिया, कौन कूद, कूद के आ गया? सेक्शन 2 क्लॉज 31 कूद के आ गया बेटा। कहा अच्छा तुम्हें पैसा रिसीव हो रहा है बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से in the form of loan, तो उसे तो क्या मान लिया जाएगा बेटा, उसे तो डिपॉजिट मान लिया जाएगा। क्या मान लिया जाएगा इसे? डिपॉजिट मान लिया जाएगा बेटा। Any receipt of money deposit मान लिया जाएगा इसे। और डिपॉजिट मान लिया जाएगा तो private company bank financial institution से डिपॉजिट नहीं ले सकती बेटा, सिर्फ किससे ले सकती है? मेंबर्स से। Ineligible public company bank financial institution से डिपॉजिट नहीं ले सकती बेटा, सिर्फ किससे ले सकती है? मेंबर्स से। तो क्रक्स तो इस बात का ये आया, private company ineligible public company bank से लोन नहीं ले सकती, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन नहीं ले सकती। क्यों? अगर लिया लोन तो उसे डिपॉजिट मान लिया जाएगा, और आप डिपॉजिट सिर्फ किससे ले सकते हो? मेंबर्स से, पब्लिक से आप ले ही नहीं सकते। कॉन्ट्रावेंशन हो जाएगा बेटा इस चैप्टर का। नहीं समझ आ रहा है? पक्का सब क्लियर हुआ? तो इसका मतलब आप बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन नहीं ले सकते, ठीक है। अच्छा ये देखो बेटा, बेटा कंपनी ने ना अपने कस्टमर को कोई सर्विसेज प्रोवाइड करी, ठीक है, और उन सर्विसेज के बदले कस्टमर ने कंपनी को क्या दिया? कंसिडरेशन फॉर सर्विसेज, कंसिडरेशन दिया फॉर सर्विसेज। अच्छा, सेक्शन 2 क्लॉज 31 फिर से आ गया बेटा। उसने कहा अच्छा कस्टमर से पैसा रिसीव किया है, हम तो इसे क्या मान लेंगे, हम तो इसे डिपॉजिट मान लेंगे।
हम तो इसे डिपॉजिट मान लेंगे। अच्छा, आप प्राइवेट कंपनी हो तो प्राइवेट कंपनी तो कस्टमर से डिपॉजिट ले ही नहीं सकती। प्राइवेट कंपनी तो डिपॉजिट सिर्फ किससे ले सकती है? मेंबर्स से। इसका मतलब प्राइवेट कंपनी कस्टमर से डिपॉजिट नहीं ले सकती, कस्टमर से पैसा नहीं ले सकती। इनएलिजिबल पब्लिक कंपनी कस्टमर से पैसा नहीं ले सकती, क्योंकि अगर लिया तो उसे क्या मान लिया जाएगा? डिपॉजिट मान लिया जाएगा। डिपॉजिट मान लिया जाएगा तो कॉन्ट्रावेंशन हो जाएगा बेटा इस चैप्टर का, अगर आपने कस्टमर से पैसा लिया तो। पक्का समझ आ रहा है? तो बेटा अब ना ये जो प्राइवेट कंपनी है, जो इनएलिजिबल पब्लिक कंपनी है, ये गवर्नमेंट से क्या कह रही है? एक काम करो, हम बिजनेस ही नहीं करते, भाड़ में गया बिजनेस, हम नहीं करते बिजनेस। भाई कैसे बिजनेस करें? आपने कहा गवर्नमेंट से पैसा नहीं ले सकते, क्योंकि लिया तो उसे क्या मान लिया जाएगा? डिपॉजिट मान लिया जाएगा। अच्छा, डिपॉजिट हम लोग सिर्फ किससे ले सकते हैं? मेंबर्स से ले सकते हैं, तो गवर्नमेंट से तो हम डिपॉजिट ले नहीं सकते, तो इसका मतलब हम गवर्नमेंट से पैसा नहीं ले सकते। अच्छा, बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से हम पैसा नहीं ले सकते, आपने रोक लगा दी है, आपने कहा अगर बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से पैसा लिया तो उसे क्या मान लिया जाएगा? लोन, और आप उसे क्या मान लिया जाएगा? डिपॉजिट मान लिया जाएगा, और आप डिपॉजिट ले ही नहीं सकते मेंबर्स, मेंबर्स के अलावा। अच्छा, और तो और आप तो बिल्कुल ही, अब आप क्या कह रहे हो, आप सर्विसेज प्रोवाइड करोगे ना किसी कस्टमर को तो उससे भी पैसा नहीं ले सकते, क्योंकि अगर पैसा लिया तो उसे क्या मान लिया जाएगा? डिपॉजिट मान लिया जाएगा, और आप कस्टमर से डिपॉजिट नहीं ले सकते, सिर्फ मेंबर से ले सकते हो। तो हम करें क्या, बिजनेस क्या करें? गवर्नमेंट से पैसा नहीं ले सकते, बैंक से पैसा नहीं ले सकते, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से पैसा नहीं ले सकते, कस्टमर से पैसा नहीं ले सकते हम। तो गवर्नमेंट ने कहा बात तो सही है भाई, बात तो सही है, ये लोग, ये लोग बिजनेस कैसे करेंगे बेटा, अगर इतनी रोक लगाओगे तो मुझे आप ये बताओ बिजनेस बिना पैसे के कैसे होगा? गवर्नमेंट से पैसा नहीं ले सकते, बैंक से पैसा नहीं ले सकते, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से पैसा नहीं ले सकते, अब तो हद ही हो गई, कस्टमर को सर्विसेज प्रोवाइड करोगे तो उससे भी पैसा नहीं ले सकते, तो फिर करें क्या, बिजनेस ही बंद कर देते हैं पक्का। तो फिर बेटा अब इसका जो तोड़ है ना बेटा, वो आपको दिया है रूल 2 सब रूल 1, सब रूल 1 क्लॉज सी ने। और इसने पता है बेटा क्या कहा? इसने कहा कुछ ट्रांजैक्शंस को, कुछ ट्रांजैक्शंस को Deposits माना नहीं जाएगा, कुछ ट्रांजैक्शंस को Deposits माना नहीं जाएगा। 18-19 पॉइंट्स हैं बेटा, उनको Deposits माना नहीं गया है। ट्रांजैक्शंस not considered, transactions not considered as deposits. In transactions को Deposits माना नहीं जाएगा बेटा, और क्योंकि ये Deposits नहीं है तो ये हर कंपनी फ्रीली कर सकती है बेटा। रोक तो किस पे लगाई है? Deposits पे लगाई है ना, बाकी ट्रांजैक्शंस पे रोक थोड़ी ना है। तो जो Deposits नहीं है वो हर कंपनी खुल के कर सकती है, private company, public company, ineligible, eligible, सब। ये कौन बताएगा बेटा? ये बताएगा rule 2 sub rule 1 clause C. समझ आइए बेटा? और ये क्यों बनाई गई, मैंने उसका क्रक्स आपको बताया बेटा। अगर सारी रिसिप्ट ऑफ मनी को आप Deposits कह दोगे तो बिजनेस कंपनियाँ कैसे करेंगी बेटा? तो बेटर तो है वो बिजनेस बंद कर दें। अगर आप पैसा लेने पे रोक लगाओगे तो कंपनियाँ बिजनेस नहीं कर पाएँगी बेटा। इसीलिए बनाया गया rule 2 sub rule 1 clause C. बेटा क्रक्स क्लियर हुआ है इसका, ठीक है। चलो मैं थोड़ा-थोड़ा आपको बेटा समझाऊँगा, बाकी ये पॉइंट्स याद करने वाले ही हैं, इसमें खास कुछ समझने वाला नहीं है। आओ मेरे साथ, जो जो समझने वाला होगा वो वो मैं बताऊँगा। What is not a deposit, मतलब transactions not regarded as deposit. Rule 2 sub rule 1 clause C of companies acceptance of Deposits rules 2014। ठीक है, चलो एक काम करते हैं, ये वाले रूल्स आपके नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करते हैं, ठीक है ना। इस लेक्चर में मैंने आपको सिर्फ क्रक्स दिया है कि Deposits क्या होते हैं और rule 2 sub rule 1 clause C क्यों बनाया गया बेटा, ठीक है। मेरे ख्याल से बच्चे पूरा केस क्लियर हुआ है इस लेक्चर में, पक्का। चलो बाकी नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करते हैं। Till then thank you.